Hello everyone, welcome back to online study zone. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं टॉपिक वाइज बेस्ट एमसीक्यू का सेट नंबर एट यानी कि डे एट है, जिसमें हम लोग देखेंगे रूसी क्रांति। इससे पहले मैंने आपको अमेरिकी क्रांति के बारे में बताया था, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो के साथ एंड तक बने रहिएगा। सबसे पहले तो मैं आपको कुछ पॉइंट्स बता देता हूँ, उसके बाद हम लोग एमसीक्यू लगाएंगे, राइट। तो सबसे पहले देखिए रूसी क्रांति जो प्रमुख तथ्य हैं वो देख लेते हैं। वर्ष 1917 की रूसी क्रांति मुख्य रूप से पिछड़ी अर्थव्यवस्था, किसानों एवं मजदूरों की दयनीय स्थिति, निरंकुश एवं स्वेच्छाचारी शासन के अत्याचार का ये परिणाम थे। ठीक है, तो ये आप चारों पॉइंट्स याद रखिएगा कि रूसी जो क्रांति थी मुख्य रूप से पिछड़ी अर्थव्यवस्था, किसानों एवं मजदूरों की दयनीय स्थिति, साथ ही साथ निरंकुश एवं स्वेच्छाचारी शासन के अत्याचार का ये परिणाम था, जिस कारण से ये हुआ था। इसके बाद सेकेंड पॉइंट में हमने ये रखा है कि लेनिन के तीन मांगे रखी, लेनिन ने तीन मांगे रखी थी जिस जिन्हें हम लोग लेनिन की अप्रैल थीसिस के नाम से जानते हैं, अप्रैल थीसिस के नाम से जाना जाता है। और तीन मांगों के अंतर्गत क्या था, तो युद्ध को समाप्त किया जाना है और रूस को युद्ध से खुद को वापस लेना चाहिए। सेकेंड था कि भूमि किसानों को हस्तांतरित की जाए, इस प्रकार सामंतवाद पर प्रतिबंध लगाया जाए, बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया जाए। लेनिन के ये तीन मांगे रखी थी, लेनिन ने ये तीन मांगे रखी थी। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि रॉबर्ट ओवेन ने रॉबर्ट ओवेन ने समाजवाद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया था। पूछा जाता है कि समाजवाद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया, तो रॉबर्ट ओवेन ने किया था। आदर्शवादी समाजवाद का प्रवर्तक किसको माना जाता है? आदर्शवादी समाजवाद का प्रवर्तक भी रॉबर्ट ओवेन को ही माना जाता है, ये भी याद रखेंगे। इसके बाद है कि कार्ल मार्क्स की पुस्तक थी दास कैपिटल के साथ साथ कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो। तो ये प्रश्न कई बार पूछा गया कि दास कैपिटल के लेखक कौन है या फिर दास कैपिटल किसकी पुस्तक थी, कार्ल मार्क्स की। कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो किसकी पुस्तक थी, तो कार्ल मार्क्स की। ये दोनों पुस्तक इनसे रिलेटेड है, दोनों पुस्तक को इन्होंने लिखा है। अब चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपना एमसीक्यू। तो सबसे पहला प्रश्न है कि सोवियत संघ का जो विघटन हुआ ये कब हुआ था? सोवियत संघ का विघटन किस वर्ष में किया गया था? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1991। ध्यान रखिएगा यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन आपको बताए जाएंगे वो बिल्कुल एनसीईआरटी के बेस्ड पे, नाइन्थ क्लास में आपने सभी कुछ सभी क्वेश्चंस को पढ़ा है, तो बस ध्यान से वीडियो को एंड तक देखिए। ठीक है, सोवियत संघ की स्थापना कब की गई थी? तो 1922 में हुआ था, जिसका विघटन उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ। रूस के संसद का जो नाम है ड्यूमा और संघीय परिषद है। रूस की राजधानी क्या होता है? मॉस्को। और यहाँ की जो मुद्रा है वो रूबल है। तो ये सभी पॉइंट्स याद रखेंगे क्योंकि ये आपको हमेशा मिलता रहता है। चलिए इसके बाद अगला प्रश्न देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है कि मार्क्सवाद का मुख्य समर्थन किसे माना जाता है? मार्क्सवाद का मुख्य समर्थक किसको माना जाता है? तो अगर आपने यहाँ पे सही आंसर सी को टिक किया तो बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका बन जाएगा कार्ल मार्क्स। ठीक है, कार्ल मार्क्स को मार्क्सवाद का मुख्य समर्थक माना जाता है। नेक्स्ट वन है कि रूसी क्रांति के जनक कौन थे? रूसी क्रांति के जनक कौन थे?
रूसी क्रांति के जनक के रूप में हम जानते हैं लेनिन को, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी यहाँ पे सही आंसर है, लेनिन। ठीक है, अगला है कि रूसी क्रांति की शुरुआत, रूसी क्रांति की शुरुआत 1917 में हुई, जब रूस के किसानों और मजदूर वर्ग के लोगों ने जार निकोलस द्वितीय की सरकार, ध्यान रखेंगे कि जार निकोलस द्वितीय की सरकार के खिलाफ जब विद्रोह किया था तब रूसी क्रांति की शुरुआत 1917 में हुई थी। रूसी क्रांति का जो नेतृत्व करता थे, नेतृत्व किसने किया था? तो व्लादिमीर लेनिन ने किया था। ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि किसने किया था? लेनिन ने किया था। ठीक है, अगला प्रश्न नेक्स्ट वन है कि किस वर्ष को खूनी रविवार के रूप में जानते हैं? किस वर्ष को खूनी रविवार के रूप में जानते हैं? हम आगे देखेंगे कि क्या है खूनी रविवार। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर बनेगा खूनी रविवार के रूप में ऑप्शन डी, 1905 को जानते हैं, ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे। ठीक है, 1905। चलिए इसके संबंध में कुछ पॉइंट्स हैं, मैंने लिख रखा है, आप इसको समझ लीजिए कि खूनी रविवार 22 जनवरी 1905 की घटना, 22 जनवरी 1905 की घटना। इस दिन, इस दिन रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में निहत्थे प्रदर्शनकारी रूस के जार निकोलस द्वितीय को एक याचिका पेश करने के लिए शीतकालीन महल की ओर मार्च कर रहे थे, जिसमें बेहतर काम करने की स्थिति, व्यक्तिगत स्वतंत्रता और निर्वाचित राष्ट्रीय विधायिका के बारे में पूछा गया था। प्रदर्शनकारियों का नेतृत्व फादर जॉर्जी गैपन, ध्यान रखिएगा फादर जॉर्जी गैपन ने किया था। ये भी कई बार पूछा जा सकता है कि खूनी रविवार के अंतर्गत प्रदर्शनकारियों का नेतृत्व करता कौन था, तो फादर जॉर्जी गैपन ने किया था। निहत्थे प्रदर्शनकारियों को शाही गार्ड से सैनिकों द्वारा निकाल दिया गया था और सैकड़ों निहत्थे श्रमिकों को मार डाला गया और इसी को कहा जाता है खूनी रविवार। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तीन पॉइंट्स है, तीनों को अच्छे से पढ़िए और बताइए कि क्या होगा हमारा राइट आंसर। तो सबसे पहला पॉइंट है कि गोर्की, गोर्की जो है टॉल्स्टॉय, गोर्की टॉल्स्टॉय जैसे विचारकों ने, विचारकों और लेखकों ने रूसी जनता को जागरूक करने का कार्य किया था। बिल्कुल सही है, गोर्की और टॉल्स्टॉय जैसे विचारकों ने और लेखकों ने सभी जनता को जागरूक करने का कार्य किया था। गोर्की की एक पुस्तक थी द पहर था, द पहर नामक पुस्तक के माध्यम से लोगों को राष्ट्रवादी भावना का प्रसार कराया। इसके बाद है टॉल्स्टॉय। टॉल्स्टॉय ने वार एंड पीस की सूचना के माध्यम से रूसी जनता में सम्मान की भावना जागृत की। तो यहाँ पे देखिए तीनों के तीनों पॉइंट्स बिल्कुल सही है और हम सबसे इंपॉर्टेंट इसमें आपका यही होगा कि वार एंड पीस के रचनाकार कौन थे, तो लियो टॉल्स्टॉय। ठीक है, तो यहाँ पे हम ऑप्शन सी को टिक करेंगे कि 1 2 3 तीनों कथन बिल्कुल सही है।
अगला है कि रूस का अंतिम ज़ार यानी सम्राट कौन था जिसे दो क्रांतिकारियों 1905-1917 का सामना करना पड़ा। ज़ार का मतलब सम्राट होता है, इस चीज़ को याद रहेगा। हो सकता है पूछा जाए कि रूस के संदर्भ में ज़ार का मतलब क्या है, तो सम्राट होता है। तो देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें कि जो रूसी क्रांति हुई और 1905 में जो आपने खूनी रविवार देखा, तो इसका संबंध किससे होगा, तो जार निकोलस द्वितीय, जार निकोलस द्वितीय, हम ऑप्शन सी को टिक करेंगे। इनके संबंध में कुछ पॉइंट्स है यहाँ पे हम देख लेते हैं, तब आपको क्लियर हो जाएगा। जैसे निकोलस द्वितीय, ठीक है, जार निकोलस द्वितीय 18 मई 1868 से 17 जुलाई 1918 रूस के अंतिम सम्राट बने रहे। निकोलस द्वितीय को एक अनुभवहीन, अनुभवहीन और अक्षम नेता के रूप में चित्रित किया गया है। उनके शासनकाल में 1905 की रूसी क्रांति हुई थी, यानी 1905 में भी रूसी क्रांति हुई, पहला रूसी क्रांति कह सकते हैं, जिसके दौरान पूरे देश में मजदूरों की हड़तालें हुई थी। सैन्य मामलों के उनके अयोग्य संचालन और अपने लोगों की ज़रूरतों के प्रति असंवेदनशीलता ने 1917 की रूसी क्रांति को बढ़ावा देते हुए बढ़ावा देने में मदद की। निकोलस द्वितीय को यहाँ पे देखिए किस, किस वंश का, राजवंश का, तो रोमानो, रोमानो राजवंश का अंतिम शासक माना जाता है, अंतिम शासक था जिसने रूस पर 300 से अधिक वर्षों तक शासन किया था। इस राजवंश ने 300 वर्षों तक शासन किया था। तो ये कुछ पॉइंट्स था निकोलस द्वितीय के संबंध में, आपको क्लियर हो गया होगा। अगला है कि विश्व के एकजुट मजदूर का नारा किस, किससे जुड़ा है? विश्व के एकजुट मजदूर का नारा किससे जुड़ा है? तो ये रूसी क्रांति से जुड़ा है, रूसी क्रांति से जुड़ा है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न हमारा ये बनता है कि रूसी संसद ने सोवियत संघ से अपनी स्वतंत्रता की घोषणा कब की थी? रूसी संसद ने सोवियत संघ से अपनी स्वतंत्रता की घोषणा कब की थी? तो 1990 यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन ई 1990 में। अगला है कि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की अवधारणा किस क्रांति से ली गई है? सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की अवधारणा जो है वो किस क्रांति से ली गई है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर बनेगा ऑप्शन डी, रूसी क्रांति से ली गई है। और इसको एकदम वीवीआई क्वेश्चन मान लीजिए, पूछा जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक जो न्याय है इसकी अवधारणा कहाँ से ली गई है? तो ये रूसी क्रांति से ली गई है और हमारे प्रस्तावना में ये शामिल भी है, तो इसको याद रखना है। चलिए इसके बाद अगला है कि दुनिया के मजदूर एक हो का नारा किसने दिया था? दुनिया के मजदूर एक हो का नारा किसने दिया था? तो ये नारा दिया गया था कार्ल मार्क्स के द्वारा, तो ए को टिक करेंगे, कार्ल मार्क्स बिल्कुल सही आंसर बन जाता है। अगला है कि जार निकोलस, सॉरी जार निकोलस नहीं, जार मुक्तिदाता के नाम से किसको जाना जाता है? जार मुक्तिदाता के रूप में किसको जाना जाता है?
तो जार मुक्तिदाता के रूप में हम जानते हैं अलेक्जेंडर द्वितीय को, अलेक्जेंडर द्वितीय ऑप्शन बी, ठीक है, अलेक्जेंडर द्वितीय। अन्ना कैरेनिना के लेखक कौन है? अन्ना कैरेनिना के लेखक कौन है? तो जैसे हम जानते हैं कि वार एंड पीस के लेखक लियो टॉल्स्टॉय है, तो उसी तरह से यहाँ पे इनकी एक और रचना थी Anna Karenina, Leo Tolstoy, option B, ठीक है। नेक्स्ट वन, शून्यवाद का जनक किसको माना जाता है? शून्यवाद का जनक किसको माना जाता है? तो ध्यान रखिए, शून्यवाद का जनक तुर्गनेव को मानते हैं। यहाँ पे सही आंसर है ऑप्शन ए तुर्गनेव, राइट। अगला है कि रूस की क्रांति में सफ्रागेट, ठीक है, सफ्रागेट आंदोलन, सफ्रागेट आंदोलन से आप क्या समझते हैं? रूस की क्रांति में सफ्रागेट आंदोलन से आप क्या समझते हैं? तो इसका संबंध हो जाएगा कि महिलाओं को मताधिकार प्रदान करने वाला आंदोलन था, महिलाओं को मताधिकार प्रदान करने वाला आंदोलन था, तो ऑप्शन ई बनेगा सही आंसर। सात नवंबर 1917 को हुई बोल्शेविक क्रांति का नेता कौन था? बोल्शेविक क्रांति यानी कि रूसी क्रांति को ही कहते हैं। तो बोल्शेविक क्रांति का नेता हमने ऊपर में देखा था, नेतृत्व करता थे व्लादिमीर लेनिन, यहाँ पे ऑप्शन बी होगा। एक जार एक चर्च और एक रूस का नारा किसने दिया था? एक जार एक चर्च और एक रूस का नारा किसने दिया था? ये नारा दिया गया था जार निकोलस द्वितीय के द्वारा। जार निकोलस द्वितीय, option C will be correct answer, ठीक है। अगला, मदर की रचना किसने की थी? मदर की रचना किसने की है? मदर की रचना की है मैक्सिम गोर्की ने। मैक्सिम गोर्की, यहाँ पे ऑप्शन सी को टिक करेंगे। अगला देखिए, लेनिन की मृत्यु कब हुई? लेनिन की मृत्यु कब हुई? देखिए फ्रेंड्स, आज है आपका बीस मार्च, ठीक है, बीस मार्च। और मैं आपको बता चुका हूँ पहले भी कि हमारा न्यू जो कोर्स आपका सिक्सटी नाइन्थ Bssc के लिए स्टार्ट हुआ है, उसकी ऑफ़र प्राइस सिर्फ और सिर्फ आज के लिए है, यानी आज का सत्रह से लेकर के बीस मार्च तक का था। तो जो लोग भी नहीं जुड़े हुए हैं आज जुड़ सकते हैं, आखिरी मौका है आपके पास, काफ़ी कम कीमत के साथ दो सौ उनचास में आपको मिल जा रहा है। पूरा बैच आपको मिल जाएगा जिसमें सब कुछ आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, जितने भी आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग जो भी चीज़ें आपको पढ़नी है, ठीक है। और अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करना होगा तो पीडीएफ आप वहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे, क्योंकि सारा नोट्स आपको उसमें मिल जाएगा, आप वहाँ से इजीली डाउनलोड करके प्रिंट आउट करा सकते हैं, ठीक है। ये तो क्लियर हो गया। और रही बात मॉक टेस्ट की, तो वहाँ पे मॉक टेस्ट भी आपको प्रोवाइड कराएंगे, तो आप जुड़ सकते हैं। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने एप्लीकेशंस की लिंक दी है, एप्लीकेशंस को डाउनलोड करिए, लॉगिन करिए, स्टोर सेक्शन में जा करके आप इन इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं सिक्सटी नाइन्थ Bssc का। तो फिलहाल देखिए, लेनिन की मृत्यु कब हुई थी? 1924 में। 1924 ऑप्शन ए बनेगा सही आंसर। आधुनिक रूस के निर्माता किसे माना जाता है? आधुनिक रूस का निर्माता किसको माना जाता है? तो यहाँ पे हमारा स्टालिन बिल्कुल सही आंसर होगा। आधुनिक रूस के निर्माता के रूप में हम लोग स्टालिन को जानते हैं, ऑप्शन सी। निम्नांकित में से रूस की क्रांति का मुख्य कारण है।
तो देखिए, निम्नांकित में से रूस की क्रांति का मुख्य कारण निरंकुश राजतंत्र, कृषक और श्रमिक असंतोष, सामाजिक विषमता, यहाँ पे तीनों के तीनों बिल्कुल सही है, इसलिए ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, सही आंसर बनेगा। ठीक है, इसको याद रखिएगा, निरंकुश राजतंत्र, कृषक और श्रमिक असंतोष, सामाजिक विषमता, ये सभी कारण थे। कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो किसके द्वारा लिखी गई है? द कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है कार्ल मार्क्स के द्वारा। दास कैपिटल और कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो इनकी रचना है कार्ल मार्क्स की, याद रखेंगे। अगला है कि रूस का लौह पुरुष किसे कहते हैं? रूस का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? तो रूस के लौह पुरुष के रूप में हम जानते हैं स्टालिन को ही, स्टालिन ऑप्शन डी हो जाएगा, स्टालिन। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न जो कि आज की इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है कि रूसी क्रांति किस अंतर्राष्ट्रीय आंदोलन सॉरी अंतर्राष्ट्रीय युद्ध के दौरान हुई थी? इस प्रश्न का सही आंसर हम नहीं बताएंगे, आप कमेंट करके बताइए कि तेईस का आंसर क्या होगा। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, कमेंट करके बताइएगा कि रूसी क्रांति किस अंतर्राष्ट्रीय युद्ध के दौरान घटी थी। ठीक है फ्रेंड्स, तो आशा करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर करिए, चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। हम मिलते हैं आपके साथ इसी प्रकार के किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.